आज हम लोग UGC NET paper two Hindi Hindi का हम लोग आज इकाई सात देखेंगे, जिसमें इकाई सात में आपका Hindi kahani है। Hindi kahani से संबंधित objective question देखेंगे इकाई फोर, इकाई सात unit सेवन में देखेंगे। साथ ही साथ unit सेवन वाला आपका हिंदी साहित्य इतिहास का आधुनिक काल का, आधुनिक काल का गत विधा से संबंधित Hindi kahani का भी objective question है। यानी कि हम कह सकते हैं कि यह objective question आपका unit वन में भी, unit टू में जो unit टू का आपका unit टू का हिंदी साहित्य का गद्य विधा में Hindi kahani है, उससे भी यह ऑब्जेक्टिव मैच करेगा। साथ ही साथ unit सेवन में आपका Hindi kahani से भी यह ऑब्जेक्टिव मैच करेगा। तो स्टार्ट करते हैं Hindi kahani से संबंधित objective question की ओर। प्रेमचंद कृत पाश्चित कहानी के पात्र हैं। तो प्रेमचंद्र का कृत जो आपका पाश्चित कहानी का पात्र कौन कौन है वह इसमें आज हम लोग देखेंगे। पहला में तो इसका आंसर है आपका सुबोध चंद्र, सुबोध चंद्र और आपका मदारी लाल। ये नंबर आपका सुबोध चंद्र और मदारी लाल। 2020 का प्रश्न है प्रथम शिफ्ट का। प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित कहानियों का सही क्रम है। प्रकाशन वर्ष का एक टोकरी भर मिट्टी। तो प्रकाशन वर्ष में आपका कौन को सबसे पहले मानते हैं? एक टोकरी भर मिट्टी ए, तो ए में बी नंबर राइट आंसर है। एक टोकरी भर मिट्टी, फ्लेक की चुड़ैल, उसके बाद है ग्यारह वर्ष का समय और दुलाई वाली। दूधनाथ सिंह द्वारा रचित कहानी संग्रह है। जो दूधनाथ सिंह है उसका रचित कहानी संग्रह कौन सा है? धर्म क्षेत्र, गुरुक्षेत्र, खाली घर, बसंत का एक दिन, निष्कासन। तो इसका राइट आंसर क्या क्या है? तो इसका है आपका धर्म क्षेत्र, गुरुक्षेत्र और निष्कासन। यह आपका दूधनाथ सिंह द्वारा रचित कहानी संग्रह है, यानी एक और चार, एक और चार इसका राइट आंसर है। चार नंबर का प्रश्न की ओर चलते हैं। चार नंबर का प्रश्न है, नई कहानी आग्रहों की कहानी नहीं है, प्रवृत्तियों की हो सकती है और इसका मूल स्रोत है जीवन की यथार्थ बोध और उस यथार्थ को लेकर चलने वाली वह विराट मध्य और निम्न मध्य वर्ग जो अपनी जीवन शक्ति से आज के दुर्दांत संकट को जाने अनजाने झेल रही है। उपयुक्त कथन किस लेखकों की नई कहानी के संदर्भ में कहा गया है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर है आपका कमलेश्वर, कितने पाकिस्तान।
निम्नलिखित पात्र को उनके कहानियों के साथ सुमिलित करें। श्यामनाथ, कालिंदी चरण, मालती, श्यामनाथ, सुबोध। तो श्यामनाथ किसमें है आपका? चीप की दावत में। या आपको मैच करना होगा। हम लोग श्यामनाथ को मैच करते हैं। श्यामनाथ आपका चीप की दावत में है। चलिए मैच हो गया। मालती आपका किसमें है? मालती आपका ग्रे ग्रीन में है। कालिंदी चरण, कालिंदी चरण है आपका पत्नी में। सुबोध, सुबोध आपका है जिंदगी और गुलाब। राइट आंसर ए नंबर। छह नंबर का प्रश्न की ओर चलते हैं। छह नंबर का प्रश्न है आपका, निम्नलिखित पात्र को उससे संबंधित कहानियों के साथ सुमिलित कीजिए। सूची एक, सूची दो, यहाँ आपको सुमिलित करना होगा। कौन कौन पात्र कौन कौन कहानी से है। बिशंबर, रंजीत, तरंग, नवल किशोर, माया दर्पण, दुलाई वाली, आहुति, मिस पाल। नवल किशोर आपका दुलाई वाली से है। तो चार नंबर तीन का, चार नंबर डी का आपका दो नंबर, डी का दो नंबर आपका आ रहा है डी नंबर में, यहाँ डी नंबर में इसमें आ रहा है। एक का बिशंबर, बिशंबर है आपका आहुति, आहुति का है बिशंबर। रंजीत, रंजीत आपका है मिस पाल कहानी का। तरंग, तरंग आपका है माया दर्पण का। राइट आंसर आपका डी नंबर। निम्नलिखित कहानियों को उनके कहानीकारों के साथ सुमिलित करें। कृष्णा चादर, जामुन का पेड़, कृष्ण चादर आपका जामुन का पेड़, हरिशंकर राजेंद्र बाला घोष, ए राजेंद्र यादव, राजा निर्वसी आपका कमलेश्वर का है, राजेंद्र वापसी। तो कृष्ण चादर, जामुन का पेड़, एक का तीन, एक का तीन किसमें है? ये नंबर में मैच कर रहा है आपका सिलेबस में है। कृष्ण चादर, जामुन का पेड़, जामुन का पेड़। हरिशंकर परसाई, हरिशंकर परसाई आपका है कृष्ण, कृष्ण चादर आपका जामुन का पेड़, ये नंबर राइट आंसर। उसके बाद है आपका हरिशंकर परसाई, हरिशंकर परसाई आपका पांच रुपये की आज़ादी। राजेंद्र यादव, राजेंद्र यादव आपका जहां लक्ष्मी कैद है। कमलेश्वर, कमलेश्वर का है आपका राजा निर्बसिया, राजा निर्बसिया है कि कमलेश्वर का। प्रकाशन काल की दृष्टि से निम्नलिखित कहानियों का सही अनुक्रम लिखिए। प्रकाशन के अनुसार, तो इसमें आप देखते हैं दुलाई वाली सबसे पहले प्रकाशन हुआ है। दुलाई वाली, आंधी, पाजेब, यारों की यार, यह नंबर राइट आंसर। नौ नंबर का प्रश्न है, कालखंड की दृष्टि से कहानियों का सही अनुक्रम लिखे। उसने कहा था रानी केतकी की कहानी तिरछी शरणागत। तो यह इसमें आप देखते हैं कि सबसे पहले आता है रानी केतकी की कहानी। रानी केतकी की कहानी उसने कहा था शरणागत और तिरछी, बी नंबर राइट आंसर। आपको कहानी और कहानीकार के साथ मिलान करना होगा। आपका सदगति यहाँ तो प्रेमचंद का फेमस है। एक का तीन नंबर किसमें मैच कर रहा है? एक का तीन नंबर किसमें मैच कर रहा है देखते हैं। एक का तीन नंबर आपका डी में मैच कर रहा है। एक का तीन नंबर डी में मैच कर रहा है। थोड़ा छोटा करके देख रहे हैं, डी नंबर, यानी प्रेमचंद्र आपका सदगति, प्रेमचंद्र सदगति, बिसाती आपका प्रसाद, बिसाती प्रसाद, दो बांके, दो बांके आपका चंद्रधर शर्मा गुलेरी, पाजेब, पाजेब आपका है जनेन्द्र। राइट आंसर डी में मैच कर रहा है। ग्यारह नंबर का और चलते हैं। इसमें कहानी नहीं, इसमें नई कहानी आंदोलन की प्रारंभकर्ताओं में से कौन नहीं है? नई कहानी का जो प्रारंभ करता है उसमें कौन नहीं है? कमलेश्वर, राजेंद्र यादव, ज्ञान रंजन या मोहन राकेश। तो इसका आंसर है आपका ज्ञान रंजन। डी नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित कहानियों को कालक्रम अनुसार सही क्रम में लिखे। तो कालक्रम में आपको सही क्रम में लिखना होगा। तो उसने कहा था पहले, उसके बाद कफन, उसने कहा था कफन, वापसी, तिरछी। डी नंबर राइट आंसर। तेरह नंबर की ओर चलते हैं, मिलान करना होगा। उषा प्रियवदा, अमरकांत, मोहन राकेश, विशंबरनाथ शर्मा, कौशिक, ताई, वापसी। वापसी आपका उषा प्रियवदा का है। उसके बाद यानी ए का दो नंबर मैच करते हैं, ए का दो नंबर आपका बी में मैच हो रहा है। और देखते हैं और किसी में मैच हो रहा है कि बी में मैच हो रहा है ए का दो नंबर। उसके बाद है अमरकांत, अमरकांत का दोपहर का भोजन है, अमरकांत का दोपहर का भोजन। मोहन राकेश आत्मा का कुत्ता, विशंबर नाथ शर्मा कौशिक आपका ताई, विशंबर नाथ शर्मा कौशिक आपका ताई कहानी है। निम्नलिखित में से कौन सा कहानीकार ग्रामीण चेतना की नहीं है? एक में है मा मार्कंडेय, विश्व विवेकी राय, विश्व शिव प्रसाद सिंह, निर्मल वर्मा। तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर है निर्मल वर्मा। यहाँ आपको कहानीकार और उनके कहानी को सम्मिलित करना होगा। दुलाई वाली आपका बंग महिला का है। रानी केतकी की कहानी ईसा अल्लाह खा का है, जो सिलेबस में है हमारा। तो देखते हैं डी नंबर का पाँच नंबर किसमें है? डी का पाँच नंबर, ए का ए दुलाई वाली बी का, बी का एक नंबर, यानी इसका राइट आंसर है बी नंबर। बी नंबर में मैच कर रहा है, बी नंबर में ये इसमें मैच कर रहा है। आपका ग्यारह वर्ष का समय आपका राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद, ग्यारह वर्ष का समय। दुलाई वाली बंग महिला, बंग महिला से है। ग्राम, ग्राम आपका जयशंकर प्रसाद का है। ग्राम, ग्राम है आपका पुरस्कार है जयशंकर प्रसाद का। रानी केतकी कहानी ईसा लिखा। राइट आंसर बी में मैच कर रहा है ये आंसर। निम्नलिखित कहानियों को उनके कहानीकार के साथ सम्मिलित करें। सूची एक, सूची दो, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, राम चंद्र शुक्ला, यशपाल, अमरकांत। सूची एक में पर्दा, बुद्धि का कांटा, दोपहर का भोजन, ग्यारह वर्ष का समय, उसके बाद एक और जिंदगी है, इसमें हम लोग मिलान करना होगा। तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी का क्या है? बुद्धू का कांटा, बुद्धू का कांटा आपका एक का दो नंबर, सी नंबर में मैच कर रहा है, सी नंबर में मैच कर रहा है। रामचंद्र शुक्ल का, रामचंद्र शुक्ल का है आपका ग्यारह वर्ष का समय। यशपाल, यशपाल का है पर्दा। अमरकांत, अमरकांत का दोपहर का भोजन, इससे पहले भी पढ़े थे। सत्रह नंबर का प्रश्न की ओर चलते हैं। निम्नलिखित कहानीकारों को उनके कहानियों के साथ सुमिलित करें। निर्मल वर्मा, मार्कंडेय, शिव मूर्ति, शेखर जोशी। शेखर जोशी आप का कहानी है आपका कौशिक घटवार, तो इसको आपको मिलान करना होगा।
मिलान करते हैं हम शेखर जोशी के से ही शुरू करते हैं। तो शेखर जोशी आपका कोसी का घटवार, कोसी का घटवार जो हमारे सिलेबस में है, शेखर जोशी कोसी का घटवार। डी का एक नंबर, डी का एक नंबर किसमें है? आपका सी नंबर और एक नंबर में है, सी में है, एक नंबर में है। निर्मल वर्मा, निर्मल वर्मा लंदन की एक रात, C number right answer. Nirmal Verma London की एक रात, निर्मल वर्मा लंदन की एक रात। मार्कदंडे, मार्कदंडे आपका मार्कदंडे का है। हंसा जाई अकेला, शिवमूर्ति, शिवमूर्ति का है आपका, शिवमूर्ति का है कसाई वाली, कसाई वाड़ा, कसाई वाला वाड़ा है, कसाई वाड़ा। अठारह प्रश्न की ओर चलते हैं। रचनाकाल की दृष्टि से निम्नलिखित कहानियों का सही अनुक्रम है। बड़े भाई साहब वापसी, डेफोडिल चल रहे हैं, पाल गोमारा का स्कूटर। वापसी, बड़े भाई साहब, पाल गोमारा का स्कूटर, डेफोडिल जल रहे हैं। तो इसमें हम लोग देखते हैं कि बड़े भाई साहब पहले वापसी, डेफोडिल जल रही है, पाल गोमारा का स्कूटर, ये नंबर राइट आंसर। निम्नलिखित कहानियों को उनके कहानीकार के साथ सुमिलित करें। उन्नीस नंबर का प्रश्न है, इसको आपको कहानीकार के साथ सुमिलित करना होगा। लाल पान की बेगम, तो हम लोग देखते हैं लाल पान की बेगम आपका है श्रीकांत वर्मा का, जो आपकी कहानी में भी है। लाल पान का बेगम, लाल पान का बेगम आपका कहानी में भी है, लाल पान का बेगम जो कि है आपका यही तीन नंबर फणीश्वर नाथ रेणु। तो यह किसमें मैच कर रहा है आपका? डी नंबर में मैच कर रहा है, फणीश्वर नाथ रेणु, लाल पान का बेगम। एक औरत की जिंदगी, एक औरत की जिंदगी रामदरस मिश्रा, एक औरत की जिंदगी रामदरस मिश्रा। लंदन की एक रात, लंदन की एक रात आपका इससे पहले पढ़े थे निर्मल वर्मा का। सौ यात्रा, सौ यात्रा है आपका श्रीकांत वर्मा का। बीस नंबर, निम्नलिखित कहानियों को उनके लेखकों के साथ सुमिलित करें। सूची एक, सूची दो, एक जी, एक और जिंदगी, सर्वदर्श, शरणागत विषाद, रामदरस मिश्र, मोहन राकेश, मुक्तिबोध, वृंदावन लाल वर्मा, चतुरसेन शास्त्री। इसको आपको मिलान करना होगा। एक और जिंदगी मोहन राकेश का है, एक और जिंदगी।
तो ए नंबर राइट मैच कर रहा है। उसके बाद सर्पदर्श, सर्पदर्श है आपका राम दशरथ मिश्रा। शरणागत, शरणागत है आपका वृंदावन लाल वर्मा। विपात्र, विपात्र है आपका मुक्तिबोध, विपात्र मुक्तिबोध। एक और जिंदगी मोहन राकेश। सर्वदर्श रामदरस मिश्रा, शरणागत वृंदावन लाल वर्मा, विपात मुक्तिबोध। इसका right answer A number, B का ए नंबर। एक सौ इक्कीस प्रश्न की ओर चलते हैं। निम्नलिखित रचनाओं को उनके दोहरे शीर्षकों से सुमिलित करें। तीसरा कसम, बिगाड़ का सुअर, रानी केतकी की कहानी। ठेठ हिंदी का ठाठ। तीसरा कसम आपका मारे गे गुलफान नाम से भी फेमस है। तीसरी कसम तो ए का दो नंबर किसमें आ रहा है? सी नंबर में आ रहा है। ए का दो नंबर सी में आ रहा है। तीसरा कसम मारे गए गुलफान, बिगड़े बिगाड़े का सुहर, बिगाड़े का सुहर आपका सती सुखदेवी, सती सुखदेवी। रानी केतकी की कहानी, रानी केतकी की कहानी है उदय भान चरित। ठेठ हिंदी का ठाट आपका है देवबाला। तो राइट आंसर आपका सी नंबर। बाईस नंबर की ओर चलते हैं। प्रकाशन की दृष्टि से प्रेमचंद की कहानियों का सही अनुक्रम है। प्रकाशन की दृष्टि से सही अनुक्रम क्या क्या है? रानी सारांग, नमक का दरोगा, शतरंज के खिलाड़ी, सदगति। Right answer C number. प्रकाशन के अनुसार निम्नलिखित कहानियों का सही अनुक्रम क्या है? तो प्रकाशन के अनुसार सही अनुक्रम क्या है? गदल, डिप्टी कलेक्टर, वापसी, फैंस की इधर उधर। बी नंबर राइट आंसर। चौबीस, चौबीस नंबर का प्रश्न है आपका, इनमें से कौन सा मनोविश्लेषणवादी कथाकार नहीं है? जैनेन्द्र, चतुरसेन शास्त्री, इलासचंद्र जोशी, अज्ञेय। कौन कथाकार नहीं है? तो इसका आंसर है आपका चतुरसेन शास्त्री, बी नंबर। चतुरसेन शास्त्री इसका राइट आंसर है। पच्चीस नंबर की ओर चलते हैं। आपको सुमिलित करना होगा। शिव प्रसाद सिंह, यशपाल, जैनेन्द्र, माधव स्प्रे। माधव स्प्रे का एक टोकरी भर मिट्टी है, यानी डी का एक नंबर। डी का एक नंबर किसमें आ रहा है? पच्चीस नंबर। डी का एक नंबर आ रहा है आपका, ए और सी दोनों में आ रहा है। शिव प्रसाद सुमन, शिव प्रसाद सुमन का है दादी माँ, तो आपका आ गया डायरेक्ट ए नंबर में। यशपाल, यशपाल का आपका आएगा पुलिस की सिटी, यशपाल पुलिस की सिटी। जनेन्द्र का, जनेन्द्र सी नंबर में पाजेब, जनेन्द्र पाजेब, जनेन्द्र पाजेब, ये नंबर राइट आंसर है। आगे के निम्नलिखित संग्रह का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम क्या क्या है? अज्ञेय का जो संग्रह है इसका प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही क्रम क्या है? तो इसका आंसर है पिपत गा परंपरा अमरवल्ली शरणार्थी, सी नंबर इसका राइट आंसर है। सुमिलित करना होगा कहानी और कहानीकार मवाली, पाल गोमरा का स्कूटर, गुलकी बानो, राजा निर्वसिया। राजा निर्वसिया आपका किसका है? कमलेश्वर का है ना। राजा निर्वसिया आपका कल डी का ए नंबर, तो आपका ए और डी में आ रहा है। मवाली, मवाली आपका मोहन राकेश का है, मोहन राकेश। पाल गोमरा का स्कूटर, पाल गोमरा का स्कूटर आपका उदय प्रकाश, उदय प्रकाश। कुलकी बानो, कुलकी बानो आपका है, कुलकी बानो धर्मवीर भारती, ये नंबर राइट आंसर। अट्ठाईस नंबर की ओर चलते हैं। सुमिलित करना होगा। ग्यारह वर्ष का समय, ग्यारह वर्ष का समय, गुलबहाल, एक टोकरी भर मिट्टी, फ्लैग की चुड़ैल, माधव स्प्रे, किशोरी लाल गोस्वामी, बंग महिला, रामचंद्र शुक्ला, भगवान दास। तो यहाँ मिलान करते हैं ग्यारह वर्ष का समय, ग्यारह वर्ष समय रामचंद्र शुक्ला। उसके बाद है एक टोकरी भर मिट्टी, एक टोकरी भर मिट्टी आपका कौन है? माधव स्प्रे। फ्लैग की चुड़ैल आपका किशोरी लाल गोस्वामी का है। ये फ्लैग की चुड़ैल है आपका भगवान दास का। गुलबहार, गुलबहार है आपका किशोरी, गुलबहार किशोरी लाल गोस्वामी, यानी कि ये नंबर इसका राइट आंसर है। प्रकाशन वर्ष के अनुसार जयशंकर प्रसाद की कहानियों का संग्रह, तो पहले है आपका प्रतिध्वनि, आकाशदीप, आंधी, इंद्रजाल, राइट आंसर ए नंबर। तीस नंबर का प्रश्न की ओर चलते हैं। कहानीकार और कहानी, भगवती चरण वर्मा, इलाचंद्र जोशी, यशपाल, उपेंद्र अक्सर, पिंजरा, मकील, दो बागे एक कैदी, दीवाने और होली। तो भगवती चरण वर्मा का कौन है आपका? दो बांके। इलाचंद्र अक्स, इलाचंद्र जोशी, इलाचंद्र जोशी का है आपका इलाचंद्र जोशी, दिवाली और होली, दिवाली और होली इलाचंद्र जोशी। यशपाल, यशपाल का है आपका मकिरी, मकरिल। उपेंद्र नाथ अक्स का है आपका पिंजरा, ये नंबर इसका राइट आंसर है।
इकतीस नंबर का और देखते हैं। निम्नलिखित कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम क्या है? कहानी संग्रह का सही अनुक्रम क्या है? तो प्रकाश तो छाया पहले, Pushpalata, Chingariya, Chitrashala. Right answer D number. निम्न में से कौन सा शिशु संवेदना की कहानी नहीं है? नादान दोस्त ये भी है, चोरी ये भी है, कजाकी ये भी है, दो सखिया। दो सखिया दो दोस्त का कहानी है, शिशु का आपका संवेदना से संबंधित नहीं है। दो सखिया राइट आंसर। उसके बाद 133 नंबर की ओर चलते हैं। प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित कहानी संग्रह का सही अनुक्रम क्या है? सबसे पहले है फांसी, बिहारे मोती, सतमी के बच्चे, दो बाके। डी नंबर आपका राइट आंसर है। चौंतीस नंबर की ओर चलते हैं। चौंतीस नंबर में आपको मिलान करना होगा। यारों की यार, मछली मरी हुई, सपाट चेहरे वाली आदमी, कोसी का घटवार। दूधनाथ सिंह, शेखर जोशी, कृष्ण सोबती, भीष्म साहनी, राजकमल चौधरी। इसमें आपको मिलान करना होगा। तो हम लोग देखते हैं यारों के यार, यारों के यार है आपका कृष्णा, कृष्ण सोबती, कृष्ण सोबती का है यारों के यार। मछली मरी हुई, तो इसमें आपका चौंतीस का ये नंबर मैच हो रहा है। मछली मरी हुई राजकमल चौधरी का है। सपाट चेहरे वाला आदमी, सपाट चेहरे वाला आदमी है आपका दूधनाथ सिंह का। कोसी का घटवार आपका शेखर चंद्र जोशी का, ये जो है कहानी है। यह नंबर राइट आंसर। पैंतीस नंबर की ओर चलते हैं। रचनाकाल के अनुसार कहानी संग्रह का सही अनुक्रम क्या है? सही अनुक्रम आपको देखना होगा कि क्या है। एक धोनी व्यक्ति का बयान, यह सही है आपका। एक धोनी व्यक्ति का बयान, यह तेरे प्रतिरूप, भूख के तीन दिन, सातवें से उठता आदमी, यह नंबर सही है। भूख के तीन दिन, यह नहीं है तीन तेरे, यह नंबर राइट आंसर। छत्तीस का प्रश्न है, छत्तीस का प्रश्न है आपका, कथाकारों का जन्मकाल के आधार पर सही अनुक्रम क्या है? पहले विष्णु प्रभाकर, बी में धर्मवीर भारती, मन्नू भंडारी और नरेंद्र कोहली। तो सबसे पहले आपका कथाकार पैदा हुए थे, जन्म हुआ था विष्णु प्रभाकर का, तो ये नंबर सही, विष्णु प्रभाकर, धर्मवीर भारती, उसके बाद मन्नू भंडारी, उसके बाद नरेंद्र कोहली, ये नंबर राइट आंसर।
सैंतीस नंबर, जन्मकाल के अनुसार निम्नलिखित कथाकारों का सही अनुक्रम है। क्या सही अनुक्रम है? पहला में है ए में जैनेन्द्र, बी में है अमृतलाल नागर, सी में हजारी प्रसाद द्विवेदी, डी में भगवती चरण वर्मा। तो इसका राइट आंसर है पहले आपका भगवती चरमा भगवती चरण वर्मा होगा, उसके बाद जैनेन्द्र होगा, उसके बाद हजारी प्रसाद द्विवेदी, उसके बाद अमृतलाल नागर, यानी डी नंबर इसका राइट आंसर है। प्रकाशन वर्ष के आधार पर जयशंकर प्रसाद के कहानी संग्रह का सही अनुक्रम क्या है? अड़तीस, अड़तीस का राइट आंसर क्या होगा? प्रकाशन वर्ष ए में है प्रतिध्वनि, बी में छाया, सी में इंद्रजाल और डी में है आकाशदीप। तो इसका राइट आंसर है बी नंबर। पहले छाया आया, उसके बाद प्रतिध्वनि, उसके बाद आकाशदीप, उसके बाद इंद्रजाल, इंद्रजाल सबसे लास्ट में। उसके बाद उनचालीस नंबर का प्रश्न क्यों चलते हैं। उनचालीस में आप देखते हैं कि चंपा बुद्धिगुप्त यह किसमें है? आकाशदीप में है। यहाँ वाला मैच कर रहा है ए का चार नंबर, ए का चार नंबर किसमें मैच कर रहा है? डायरेक्ट आपका ए नंबर में मैच कर रहा है। ए का चार नंबर चंपा बुद्धिगुप्त आकाशदीप में है। आलोपीदीन वंशीधर, आलोपीदीन वंशीधर आपका है नमक का दरोगा, नमक का दरोगा। सरचिन मानू, सरचिन मानू, सरचिन मानू आपका है ठोस, ठोस में है बाबा भारती, बाबा भारती और खड़क सिंह, खड़क सिंह बाबा भारती है हार की जीत। चालीस, चालीस में है प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित कहानी संग्रह का सही अनुक्रम क्या है? पहला में है शरणार्थी, दूसरा में है शोभा यात्रा, तीसरा में सतह से उठता और डी में है ठुठरी, डी में है डुमरी है आपका डुमरी। तो इसका राइट आंसर है ये नंबर। पहले आता है आपका शरणार्थी, उसके बाद आता है डुमरी, उसके बाद सतह से उठता आदमी, उसके बाद शोभा यात्रा लास्ट में। प्रकाश वर, प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित कहानियों का सही अनुक्रम क्या है? विकेट मैच, कफन, बड़े भाई साहब, सी में है दो बैल की गाथा, बड़े भाई साहब।
प्रकाशन वर्ष के अनुसार। तो इसमें हम लोग देखते हैं कि सबसे पहले आपका क्या हुआ। सबसे पहले आपका दो बैल की गाथा है, उसके बाद है बड़े भाई साहब, उसके बाद कफन, उसके बाद क्रिकेट में। सी नंबर, दो बैल की गाथा, बड़े भाई साहब, कफन कफन 1936 आसपास, विकेट क्रिकेट मैच लास्ट में। आधुनिक नारी अब पूरी, अपनी पूरी गरिमा, देह संपदा और वास्तविक सम्मान के साथ आई। औरत आप औरत है, वे झूठी सती या वैश्या नहीं, इसीलिए नई कहानी खल खलनायिका से शून्य है। नई कहानियों के संबंध में उपयुक्त कथन किसका है? नई कहानियों के संबंध में उपयुक्त कथन किसका है? तो यह नई कहानी में ज़्यादातर कथन आपका कमलेश्वर का है। आनंदी, बड़े घर की बेटी। एक का चार नंबर मैच करते हैं। एक का चार नंबर मैच हो गया, मिलाते हैं। एक का चार नंबर किसमें है? आपका बी नंबर में है। तो राइट आंसर बी नंबर में मार दीजिए। आनंदी आपका बड़े घर की बेटी है। दीनदयाल दीनदयाल आपका जुलूस का है। डॉक्टर जयपाल डॉक्टर जयपाल आपका मूठ का है। शंकर शंकर आपका है सवा सेर गेहूँ का है। चौवालीस का प्रश्न है, प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित कहानी संग्रह का सही अनुक्रम क्या है? चौवालीस। तो पहले है आपका शरणार्थी ए में, बी में डायन, सी में परिंदे, डी में है कमरेड का कोट। तो इसका आंसर है आपका पहले शरणार्थी, उसके बाद परिषद, उसके बाद कमरेड का कोट और डायन। चौवालीस का ये नंबर। पैंतालीस प्रश्न की ओर चलते हैं। आकाशदीप में कौन है नायक? आपका आकाशदीप में है बुद्धिगुप्त। उसने कहा था बोधा सिंह। दो ही मैच करते हैं, दो ही मैच करके देखते हैं, उसी में आंसर आ जाएगा। आकाशदीप बुद्धिगुप्त, उसने कहा था बोधा सिंह, यानी सी का आपका पाँच नंबर, ए नंबर में राइट आंसर आ रहा। आकाशदीप बुद्धिगुप्त, दिल्ली में एक मौत, दिल्ली में एक मौत अतुल। उसके बाद है उसने कहा था बोधा सिंह। ग्रे ग्रीन में आपका है सुनी सुनंदा, अज्ञेय का है सुनंदा, इसका मुख्य पात्र है। राइट आंसर आपका ए नंबर।
पैंतालीस क्वेश्चन कंप्लीट, छियालीस क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सा प्रेमचंद की कहानियों का पात्र है? आपका लहना सिंह, बोधा सिंह तो आपका प्रेमचंद की कहानी का नहीं है। अमीना भी है आपका, सुनंदा भी नहीं है। पंडित बुधराम आपका है आत्माराम कहानी का, और अमीना है आपका ईदगाह का। तो छियालीस नंबर का आंसर देखते हैं। छियालीस नंबर का आंसर है दो नंबर और तीन नंबर, बी नंबर आंसर। निम्नलिखित में से किस कहानी में अतिव्यक्त कामकाजी आदमी की असंतुष्ट पत्नी की विषय वस्तु बनाया गया है? निम्नलिखित में से किस कहानी में अति व्यस्त कामकाजी आदमी के असंतुष्ट पत्नी की विषय वस्तु बनाया गया है? ग्रामोफोन का रिकॉर्ड, नीलम देश की राजकन्या, बाहुबली या दृष्टि दोष। इसमें हम लोग देखते हैं कि राइट आंसर होगा इसका ग्रामोफोन का रिकॉर्ड। अड़तालीस प्रश्न का और चलते हैं। तपेदिक की मरीज मन्नू की कथा किस कहानी में चित्रित है? तपेदिक की मरीज मन्नू की कथा किस कहानी में चित्रित है? तो यह आपका किस कहानी में चित्रित है? तो यह कहानी है आपको बादलों के घेरे में आपका तपेदिक की मरीज मन्नू, मन्नू की कहानी सुमिलित है। सुमिलित करे कहानी और पात्र। गदल, गुनकी बानो, पंसारी की कुआँ, एक ठोठरा हुआ चाकू, गोमती मित्री निहार मनिहार गजाधर। तो आपको इसको मिलान करना होगा। कुंदल, कुंदल है आपका कुंदल निहाल, यानी सी नंबर राइट आंसर। उसके बाद है आपका गुलकी बानो, गुलकी बानो आपका है महिर लाल का। पनहारी का कुआँ, पनहारी का कुआँ में है आपका गोमो गोमती। एक ठोरा हुआ चाकू, एक ठोरा हुआ चाकू में है आपका मित्री। गजाधर बाबू तो वापसी में है, तो वापसी तो यहाँ देले नहीं है, वापसी तो यहाँ देले नहीं है, इसीलिए राइट आंसर है आपका इसका सी नंबर। चलते हैं पचास नंबर की ओर।
प्रश्न में दो कथन दिए गए हैं, इसमें से एक अभिकथन ए है और दूसरा तर्क आर है। कूट में दिए गए विकल्प का सही विकल्प का चयन करें। अभिकथन, कहानी छोटे मुंह बड़ी बात करती है। चलिए बी तर्क है, लेकिन लघु आकार के कारण कहानी संपूर्ण जीवन बोध और समाज साहित्य को प्रकाशित नहीं कर सकती। यह इसमें आपका क्या सही है? ए और आर दोनों सही गलत है, ए और आर दोनों सही है, ए सही है आर गलत, ए गलत है आर सही है, ए सही और आर गलत है। पचास नंबर, तो इसका राइट आंसर है ए सही है और आर गलत है। ए सही है लेकिन बोल रहा है कि आर में लेकिन लघु आकार के कारण कहानी में संपूर्ण जीवन बोध का सामाजिक साहित्य का प्रकाशित नहीं कर सकती। कर सकती है, कहानी छोटा रहेगा लेकिन आप बड़ी बात कर सकती है। यहाँ बात ही बोल रहा है कि छोटा मुंह बड़ी बात, और दूसरा में आपका तर्क में बोल रहा है कि लेकिन लघु आकार के कारण कहानी संपूर्ण जीवन और समाज साहित्य को प्रकाशित नहीं कर सकती। तो क्या बोल रहा है, छोटा मुंह बड़ी बात ये प्रकाशित नहीं कर सकती है, तो इसीलिए आपका आर गलत है, ये सही है। डी नंबर की ओर चलते हैं, आपका इक्यावन नंबर की ओर चलते हैं। जैनेन्द्र की कहानियों का पात्र है शमशेर, जुनेखा, बेलिनो, ईश्वर चंद्र। तो आपका जैनेन्द्र का कहानी का पात्र कौन कौन से हैं? तो जैनेन्द्र का कहानी कहानी का पात्र है जुलेखा, बेजियो, बेजिलो, ईश्वर चंद्र, यानी कि दो तीन और चार। शमशेर बहादुर नहीं है आपका। सी नंबर राइट आंसर। प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित कहानी संग्रह का सही अनुक्रम क्या है? ए में है पीली छतरी, बी में है परिंदे, सी में है इंसान का खंडहर, डी में है सतह से उठता आदमी। इसका आपका सही अनुक्रम क्या होगा? तो इसमें होगा इंसान का खंडहर, उसके बाद परिंदे, उसके बाद सतह से उठता आदमी, पीली छतरी वाली लड़की। Right answer C number. Bachan Singh Sihari या गाया और उसके हाथों में अभ्यत निठुराई को जैसे किसी मानवीय कोमलता ने घेरे, कोमलता ने धीरे से छू लिया। उपयुक्त कथन किस कहानी का है? तिरपन। इसका कौन कहानी का उपयुक्त कथन है? तो इसका राइट आंसर है आपका राजा निर्भसिया का यह उपयुक्त कथन है। चौवन नंबर का प्रश्न है, तीसरी कसम कहानी में गाड़ीवान में ने कौन सा सामान न लादने की कसम खाई? आपका कंपनी का औरत यह भी कही, दुल्हन की डोली, चोरी का सामान या बांस। कंपनी का औरत।
यह नंबर राइट आंसर ए। दुल्हन की डोली, दुल्हन की डोली, तीसरी कसम में आपका दुल्हन की डोली। यदि दुल्हन की डोली नहीं रहेगा, कंपनी का औरत होगा तो कंपनी का औरत भी इसमें सही हो सकता है। पहला में आपका चोरी का सामान, दूसरा में बांस, तीसरा में कंपनी का औरत, क्योंकि वह कंपनी का औरत थी। या दुल्हन की डोली, कंपनी का औरत इसका राइट आंसर होगा। दुल्हन का डोली भी है तो दुल्हन का डोली भी, भी लगा सकते हैं। ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा जिसमें दो आंसर हो। कहानियां इतिवृत्त ही तो है, यानी इसमें स्थिति की स्थितंग अर्थात जीवन गति होनी चाहिए। काल का कुछ संप्रदाय, कुछ तनाव अनुभव हो, वही तो कहानी का रस है। कहानी के विषय में उपयुक्त विचार किस लेखक के हैं? राजेंद्र यादव, जैनेन्द्र कुमार, यशपाल, इलाचंद्र जोशी। तो इसमें आपका क्या आंसर होगा? तो इसका आंसर होगा आपका बी, जैनेन्द्र कुमार। इसका जैनेन्द्र कुमार नहीं, आपका इसका आंसर है जैनेन्द्र कुमार का ही आंसर है। राइट आंसर बी, बी है राइट आंसर। गे ग्रेग्रीन जो अज्ञेय का है, कहानी में मालती वचन में कैसी लड़की थी? मालती कैसी लड़की थी? मालती आपका कैसी लड़की थी? उदांत और चंचल लड़की थी, यह लड़की स्वभाव होती है। चोरी से क्लास से भागने वाली लड़की थी, यह भी थी। एक और दो और चार, यानी सी नंबर राइट आंसर। संतावन नंबर का प्रश्न की ओर चलते हैं। क्या स्त्री होना पा कोई पाप है? यह संवाद किस कहानी का है? यह कहानी किस कहानी का है? यह है आपका आकाशदीप कहानी का है। संतावन नंबर का बी नंबर। बुद्धिगोप और चंपा के बीच यह संवाद हुआ था। प्रथम विश्व युद्ध की पृष्ठभूमि पर रचित कहानी उसने कहा था। इसका राइट आंसर है उसने कहा था। हिंदी साहित्य के प्रथम कहानी और उसके मानने वाले प्रशंसकता के नाम पर। एक टोकरी भर मिट्टी है आपका, एक टोकरी भर मिट्टी, इसको आपको मिलान करना होगा। मिलान करके देखते हैं। पहले इंदुमती, इंदुमती को रामचंद्र शुक्ला ने पहला कहानी माना है। उसके बाद आपका प्रणय प्राणय परिणय को आपको बचन सिंह माने हैं। एक जमीन की दृश्यता यह माना है राजेंद्र बड़वालिया।
उसके बाद एक टोकरी भर मिट्टी आपका, टोकरी और मिट्टी तो Devi Prasad Verma. Right answer है नंबर। फिर से बोलते हैं इंदुमती आपका रामचंद्र शुक्ला, इंदुमती को पहली कहानी मानते हैं। परिणय परिणय आपको वचन सिंह मानते हैं। एक जमींदार की दृश्यता आपका, एक जमींदार की दृश्यता आप राजेंद्र बड़ियाल मानते हैं। एक टोकरी भर मिट्टी, एक टोकरी भर मिट्टी आपका देवी प्रसाद वर्मा मानते हैं। साठ नंबर का क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित कहानियों को उनके विषय के साथ सुमिलित करें। वापसी, वापसी क्या कहानी है, इसको आपको विषय के साथ सुमिलित करना पड़ेगा। साठ नंबर का प्रश्न। तो वापसी आपका किस प्रकार का कहानी है? वापसी में आपका पारिवारिक उपेक्षा और अप्रासंगिकता, वापस गजाधर बाबू घर आ जाते हैं रेलवे से नौकरी करके, तो उसका घर में पारिवारिक में उपेक्षा की जाती है। उसके बाद है आपका तीसरा कसम। तीसरा कसम आपका किस प्रकार का कहानी है? आंचलिक तत्व है तीसरी कसम, एक आंचल में है। माया दर्पण, माया दर्पण आपका माया दर्पण है आपका नारी स्वतंत्रता की कहानी है। परमात्मा के कुत्ते, परमात्मा के कुत्ते कहानी है आपका नागरिक जीवन की त्रासदी का। राइट आंसर है आपका, इसका मैच करते हैं डी नंबर। प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित कहानी संग्रह का सही क्रम बताएं। एक में है वाटचू, राजा निर्भसिया, एक और जिंदगी, यही सब। तो हम लोग देखते हैं राजा निर्भसिया पहला कहानी मानते हैं, तो राजा निर्भसिया को देखते हैं। तो राजा निर्भसिया आपका पहले है ए नंबर में, राजा निर्भसिया ए नंबर में। दो नंबर राजा निर्भसिया, एक और जिंदगी, उसके बाद यही सच, उसके बाद है वाटचू। बरसठ फणीश्वर नाथ रेणु द्वारा रचित कहानियां हैं। ए मुर्दों का गांव, डुमरी, तीन में कर्मनाश की हार, चार में आदिम रात्रि का महत्व। नीचे दिए गए विकल्प में सही उत्तर को चुनिए। बरसठ, बरसठ का सही उत्तर को चुनना होगा। तो इसका आंसर है आपका डुमरी भी है फणीश्वर नाथ रेणु ए की, और कर्मनाश की हार भी है, दो और चार। ये आपका दो और चार, डुमरी और यादिम रात्रि का महत्व, दो और चार, दो और चार, सी नंबर राइट आंसर है। तिरसठ नंबर का प्रश्न की ओर चलते हैं। निर्मल वर्मा की कहानियों का दुनिया है, निर्मल वर्मा की कहानियों का दुनिया है। हताश और आत्मपरक नायिकाओं की, दो में है अकेलेपन और अलगाव की, तीन में प्रतिरोध और विद्रोह की, चार में राष्ट्रीय चेतना की। निर्मल वर्मा की कहानी की दुनिया है। तो निर्मल वर्मा की दुनिया कहानी किस प्रकार से है? निर्मल वर्मा हताश और आत्मनायिका की कहानी लिखते हैं, हताश और आत्मनायिका की, हताश आत्मनायिका की। साथ ही साथ निर्मल वर्मा आपका अकेलेपन और अलगाव की भी कहानी लिखते हैं, यानी A number right, A B number right answer, एक और दो, हताश और आत्मजयी नायिका की, अकेलेपन और अलगाव की निर्मल वर्मा की कहानी है, बी नंबर राइट आंसर। इसी के साथ हमारा कहानी विधा भी कंप्लीट होता है। आज हम लोग उसके बाद नाटक की ओर चलते हैं। यह कहानी आपको UGC NET paper two Hindi unit सात में पूछ सकते हैं, साथ ही साथ आपका हिंदी साहित्य का इतिहास का गद्य विधा यूनिट टू में भी पूछ सकते हैं।